स्टाप्रस की शो अनुपमा की गिर्दी टी आरपी को उठाने के लिए राजिल शाही तरह तरह के पैत्रे आजमा रहे हैं ताकि शो से जनता इंगेज रहे वही हम मेकर्स ने शो के एक ऐसे बड़े किर्दाव की वापसी प्रेंड की है जिनकी एक्जिर्ट से जनता हैरान रह जाएगी यह actress है शो में किंजल का रोल निभाने वाली actress निधी शा जिनके किदार की exit कुछ दिन पहले ही makers ने करवा दी थी लेकिन अब किंजल की दुबारा वापसी हो रही है जिसका खुडासा खुद निधी शा ने ही सामने आकर किया है और ये भी बताया है कि आकर किस मोड पर शो में उनकी वापसी होगी कैसे होगी दरसल कुछ वक्ष शो में दिखाया गया कि किंजल और तोश वो अमेरिका शिफ्ट हो चुके हैं और इसी के साथ किंजल की exit दिखा दी गई थी लेकिन अब e-time से बाचित में निधी ने बताया है कि शो में उनकी re-entry लीप के बाद होगी इस बार में दिधी बताती है इमानदारी से कहूं तो मुझे उमेंद नहीं थी कि इतनी जल्दी वापसी होगी पहले ये बात हुई थी कि मेरे लौटने में काफी समय लगेगा जैसा कि आपको पता है कि शो लीप लेने वाला है मुझे बताया गया था कि मेरी वापसी लीप की शुरुआत में होगी इतने लंबे वक्ते बाद सेट पर वापस लौट कर अच्छा लग रहा है मैं वापस आकर काफी इंजॉई कर रही हूँ मुझे पता था कि मैं शो से बाहर नहीं हूँ मैंने शो नहीं छोड़ा था वहीं अपकमिंग ट्विस्ट के बारे में निधी ने बताया स्क्रिप्ट की दिमांड है कि तोशु और किंजल वापस आ जाए ट्रेडूसर और क्रेटर्स लिप से पहले ट्विस्ट लाना चाते हैं कि हम यूके जाएंगे या नहीं क्या लिप के बाद निधी अनुपमा का हिस्सा रहेंगी इस पर वो कहती है अभी तक तो मुझे यकीन है कि मेरा रोल रहेगा फिलहाल मैं ट्रेक के बारे में नहीं बता सकती लोगों को इसके लिए अनुपमा देखना होगा विलनीदी ने ये भी बताया कि लिप के बाद किंजल और तोशु काफी एहम रोल में नसराएंगे इसलिए मेकर स्लीप से पहले ही उनके के दारों को लेकर आ रहे हैं ताकि वो लिप के बाद भी शो में जारी हो सके और लोग उनसे कनेक्ट हो सके साथ है कि अब शो में जल्दी अमेरिका ट्रेक शुरू होने वाला है जहां हो सकता है कि अनुपमा किंजल और तोशु की जिन्दगी की इर्दगिर्ध ही ट्रेक नसराएं हाना कि अब देखना तो यह है कि किंजल की वापसी से शो की टी आर पी में कोई मैजिक होता है या फिर नहीं